लेटेस्ट न्यूस के लिए इस चानल को सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिया। कपिल शर्मा से लड़ाई के बाद पहली बार बोले सुनिल ग्रोवर, उनकी दर्यादिली देखाप भी करेंगे। सलाम का पिल शर्मा और सुनिल ग्रोवर की लड़ाई में रोच कुछ नया सुनने को मिल रहा है अभी खब्रेया। रही थहीं कि सुनिल ग्रोवर ने दिक्पिल शर्मा शो से विदाय ले ली है और उनी के चलते अली असगर। और चंदन प्रभाकर ने भी शो छोड़ दिया है अली शो में नानी और चंदन नौकर का रॉल प्ले करते थे। वहीं सुनिल ग्रोवर डॉक्टर मश्हूर गुलाती बनते थे शो का आखरी एपिस और नाम शबाना की स्टार कास्ट के साथ शूट किया गया इस दोरान सिट पर सुनिल ग्रोवर और चंदन प्रभाकर मौजूद नहीं थे जिसके बाद खबरे आई थी कि बॉलिवुट स शो में दिखेंगे या नहीं इस बात पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है सुनिल नहीं छोड़ेंगे शो बॉलिवुड लाइफ में छपी खबर के अनुसार सुनिल ने चैनल के साथ को अंट्रेक्ट साइन कर रखा है जिसके कारण वो अप्रेल तक शो नहीं छोड़ सकते सुनिल का को अंट्रेक्ट 23 अप्रेल को खत्म होगा इससे पहले अगर सुनिल चाहे तो भी शो नहीं छोड़ सकते हैं अपने शो छोड़ने की खबरों पर अब तक सुनिल ने खुल कर कुछ भी नहीं बोला है कि पिल शर्मा से लड़ाई के बाद उन्होंने का पिल को भग थे कि कृष्णा शो में उन्हें रिप्लेस करेंगे लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि राजू श्रिवास्त्व सुनिल का रिप्लेस्मेंट बन सकते हैं उनके कपिल शर्मा शो की स्टार कास्ट ज्वाईन करने की खबरें काफी हैं वे हिस से पहले भी शो के कुछ एपिस गया है मैं और सुनील दोनों ही साथ में शो में काम कर सकते हैं